Hello students, how are you? आप सभी लोग कैसे हैं? मैं आपका स्वागत करता हूं। मैं आशीष सिंह, आपको मैथ मेंटोर, आपके सुबह सुबह सेशन वाले जो आपका maths का सेशन होगा उसमें आपका स्वागत करता हूं। अब यहाँ पर आज मैं फिर से अगेन कोशिश करूँगा कि मैं आपको वो क्वेश्चंस कराऊं जो आपके लिए रेलिवेंट हो, जो आपके एग्जाम में आने वाले हो या फिर एक्सपेक्टेड हो आने, या फिर आपके लिए एग्जाम में इंपॉर्टेंट हो। तो जैसे ही आप सेशन के अंदर एंटर करेंगे, सबसे पहले आप सेशन को लाइक करेंगे, सेशन को शेयर कर देंगे इंस्टाग्राम, टेलीग्राम, व्हाट्सएप जहाँ भी चाहते हैं। इसकी पीडीएफ आपको मिल जाएगी, आपको ऐप पर मिल जाएगी इसकी पीडीएफ। वो ऐप पर आपको पीडीएफ कैसे मिलेगी? आप सबसे पहले ऐप को डाउनलोड करेंगे, लिंक डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा है, वहाँ से ऐप को आप डाउनलोड करेंगे। और जैसे ही ऐप को डाउनलोड करेंगे, ऐप के जिस होम के जिस बगल में कम्युनिटी ग्रुप, कम्युनिटी ग्रुप से क्लिक करोगे तो एक्सप्लोर ग्रुप, और एक्सप्लोर ग्रुप पे क्लिक करोगे तो maths by ashish sir. ठीक है, तो जल्दी से आ जाइए। सभी को good morning, good morning, good morning, good morning, good morning. Shivansh, Nisha, Shiva, Akila, Sayali, Gopal, Furqan, सभी का गोपाल गुड मॉर्निंग, सभी को गुड मॉर्निंग। बिना किसी देरी के, क्योंकि आज टाइम वेस्ट नहीं करेंगे। अब टाइम वेस्ट तो खैर हम वैसे भी नहीं करते सुबह सुबह। ठीक है, पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे ये रहा। इस वाले क्वेश्चन को देखिए, हमारे पास पहला क्वेश्चन, इस वाले क्वेश्चन को देखिए क्या आंसर आएगा। गुड मॉर्निंग भैया, स्नेहा, शिवांश जी गुड मॉर्निंग, बिल्कुल गुड मॉर्निंग, दो बार गुड मॉर्निंग ले लिया शिवांश जी आपकी। आज चलिए इस वाले क्वेश्चन को कीजिए, क्या होगा। If the radius of a circle is 42 centimeter and the angle formed by the center by an arc is, ठीक है, तो हमारे पास ये है कुछ ऐसे कि radius of a circle, circle है हमारे पास एक, उसकी जो रेडियस है वो बयालीस सेंटीमीटर है, और angle formed by the centre, ठीक है, यहाँ पर जो एंगल फॉर्म हो रहा है वो कितना हो रहा है, 150 डिग्री हो रहा है। What is the length of the corresponding arc, इस आर्क की लेंथ कितनी होगी, यहां से यहां तक की लेंथ कितनी होगी। पहली बात मैं आपको बता दूं, पूरा जो हमारे पास सर्कल होता है, पूरा जो हमारे पास सर्कल होता है, पूरे सर्कल की जो हमारे पास लेंथ होती है कितनी होती है, टू पाई आर. तो 360 डिग्री पर, 360 डिग्री पर हमारे पास कितना होता है, टू पाई आर होता है। 360 डिग्री का खुद का मतलब क्या होता है, 360 डिग्री का मतलब होता है टू पाई, है ना, टू पाई होता है खुद का मतलब। अच्छा, वन डिग्री में कितना होता है, two pi r upon three sixty. अब थ्री सिक्सटी का मतलब ही टू पाई है, तो टू पाई से टू पाई कट जाएगा, तो वन डिग्री में कितना चलता है, आर चलता है, वन डिग्री में आर चलता है। हमारे पास कितना डिग्री है, 150 डिग्री, तो 150 डिग्री में 150 फिफ्टी इंटू are. अब हमारे पास आर कितना है, 42। ठीक है, बात समझ में आ गई है, इंटू कर लीजिए। पर यहाँ पर हमारे पास 15 डिग्री हो गई, शायद ये 15 डिग्री है, कितना देख लेते हैं यार, एक बार करके देख लेते हैं। यहाँ तो ये रेडियन में चेंज करना पड़ेगा इसको। हम्म, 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 हम्म।
तो एक मिनट, सेवन का मल्टीपल तो हमारे पास एक ही है, अगर फोर्टी टू से इंटू करना है तो सेवन का मल्टीपल तो यही है, इस हिसाब से तो आंसर यही आना चाहिए, क्योंकि इसको रेडियन में चेंज करना पड़ेगा। सोच, इसको सोचना नहीं, अभी ये डिग्री में है, अभी ये डिग्री में है, इसको रेडियन में चेंज करना पड़ेगा। पाई बाय वन एट्टी और वन एट्टी अपॉन पाई से, पाई से रेडियन और रेडियन से पाई में कन्वर्ट करते हैं तो आंसर इसका सेवेंटी सेवन ही आ जाएगा। इसमें कुछ एक सौ दस कैसे आ रहा है आप लोगों का, एक सौ दस कैसे आ रहा है बताइए भाई लोगों। How can be your answer is one hundred ten? बोलिए भाई लोग, एक सौ दस कैसे आ रहा है आप लोगों का? वन फिफ्टी अपॉन थ्री सिक्सटी। अच्छा, अगर मैं इसको ऐसे करूं, इसे काटूं ना, चलो अगर मैं इसको ऐसे काटूं ना, देख लो भैया आपके सामने है two pi r upon three sixty, one fifty हो जाएगा, तो ये इंटू वन फिफ्टी हो जाएगा। चलो टू पाई तो बाईस बटे सात ले लेते हैं, आर हमारे पास आर ही, आर हमारे पास बयालीस रखते हैं, वन फिफ्टी और थ्री सिक्सटी। चलो तो हमारे पास सेवन से सिक्स हो जाएगा, सिक्स से ये सिक्सटी हो जाएगा, ठीक है, सिक्सटी से जीरो से जीरो कट जाएगा, थ्री टू जा थ्री फाइव जा हो जाएगा, टू से टू कट जाएगा। बिल्कुल बिल्कुल सही कह रहे हो, बाईस अपन पाँच पर उसके हिसाब से सेवन का मल्टीपल, चलो ठीक है, क्योंकि सेवन नीचे से कट गया, आपने पाई की वैल्यू ले ली, पर ध्यान रखना है इसको आप, इसके अंदर यहाँ पर दिक्कत है, यहाँ पर ये इसका आंसर वैसे तो आ रहा है वन हंड्रेड टेन, यहाँ से वन हंड्रेड टेन आ गया आपका, यहाँ से आपका वन हंड्रेड टेन आ गया ये वाला फॉर्मूला लगा के कि एक सौ पचास डिग्री के अंदर two pi r into one fifty upon three sixty. पर इसकी संभावना ये भी है क्योंकि यहाँ तो हमने डायरेक्टली पाई की वैल्यू रख दी, इसको रेडियन में चेंज ही नहीं किया एंगल को। खैर चलो डिग्री से डिग्री कट गया, ये भी सही है, डिग्री से डिग्री कट गया, ठीक है ठीक है ठीक है, डिग्री से डिग्री कट गया, ओके वन हंड्रेड टेन। आओ अगला क्वेश्चन, अगला question, what would be the answer of this question? इस प्रश्न का उत्तर कितना होगा? The sum of the length, breadth and height of a cuboid box is the sum of the, good morning good morning good morning good morning Dilip ji, बिल्कुल सही कह रहे हैं आप, दिलीप जी बिल्कुल सही कह रहे हैं, डिग्री से डिग्री कट गया। The sum of the length, breadth and height of a cuboid box is 20 centimetre and the total surface area of cuboid is 1256, ठीक है, और टू, टू फिफ्टी सिक्स, one two five six नहीं, टू फिफ्टी सिक्स, ठीक है, दो छप्पन। तो हमारे पास लेंथ, ब्रेथ एंड हाइट जो हमारे पास है उसका पूरा जो सम है, क्यूबॉइड का मतलब घनाभ होता है, क्यूबॉइड का मतलब क्या होता है, घनाभ, ठीक है, माचिस की जो डिब्बी होती है वैसा होता है हमारे पास क्यूबॉइड हमारे पास, ठीक है। Length, surface area of cuboid, surface area cuboid कितना होता है हमारे पास, आ, ये होगा हमारे पास two length into breadth, breadth into height, और हमारे पास हाइट इंटू लेंथ, ये आपके पास होगा 256। चलिए, what is the maximum length of a stick? Maximum length क्या होगी स्टिक की that can be placed inside the cupboard box? Obviously बात है, हमारे पास क्यूबर्ड बॉक्स ऐसा होता है, हमारे पास क्यूबर्ड बॉक्स ऐसा होता है मेरे चीतो, मेरे दोस्तों, क्यूबर्ड बॉक्स ऐसा होता है। इस पे हमारे पास मैक्सिमम वाली जो स्टिक होगी वो यहाँ से यहाँ से यहाँ रखी जा सकती है। ये हमारे पास मैक्सिमम स्टिक रखी जा सकती है। अब इसकी लेंथ कितनी होती है? इसकी लेंथ होती है हमारे पास, ये होती है इसकी length L square plus B square plus H square. बताइए, फॉर्मूला बता दिया मैंने, सब बता दिया। गुड मॉर्निंग, गुड मॉर्निंग भाई लोग, गुड मॉर्निंग सभी को, राधे राधे, सभी का स्वागत है। <coughs> बोलिए क्या आंसर होगा इस वाले क्वेश्चन का? बहुत बेसिक सी बात है, आपके पास एक फॉर्मूला होता है, आपके पास एक फॉर्मूला होता है A plus B plus C का whole square, A plus B plus C का होल स्क्वायर क्या होता है वो, A square plus B square plus C square plus two, है ना, एल बी, ओ, एल बी कह रहा हूँ <laughs> दिमाग में वो लेंथ इंटू ब्रेथ चल रहा है। चलिए यहाँ पर A B, A B, B C और सी ए, बिल्कुल same formula, A plus B plus C की जगह क्या लगा देंगे, length plus breadth plus height. क्या फॉर्मूला लगा देंगे, length plus breadth plus, breadth plus height, मतलब हमारे पास लंबाई चौड़ाई और ऊंचाई लगा देंगे। तो लंबाई प्लस चौड़ाई प्लस ऊंचाई किसके बराबर आ जाएगा, लंबाई का स्क्वायर प्लस चौड़ाई का स्क्वायर प्लस ऊंचाई का square plus two L B plus B H plus H L. बस लगा डाला। इसका मतलब हमारे पास बीस का स्क्वायर, बीस का स्क्वायर हमारे पास कितना आएगा, चार सौ आएगा। इसकी वैल्यू हमें निकालनी है, इसे एक्स मान लेते हैं, प्लस इसकी वैल्यू कितनी है हमारे पास, टू फिफ्टी सिक्स है, तो हमारे पास एक्स की वैल्यू कितनी आएगी, वन फोर्टी फोर आएगी। एक्स की वैल्यू one forty four, that means इसकी वैल्यू वन फोर्टी फोर आ गई है, इसकी वैल्यू वन फोर्टी फोर आई है, that means हमारे पास आंसर कितना आएगा, ट्वेल्व। तो बारह is the right answer, twelve will be the right answer. बात समझ में आ गई है। तो बहुत ही बेसिक सा एल्जेब्रिक फॉर्मूला था। एल्जेब्रिक फॉर्मूला वही है कि सारे के सारे चैप्टर्स एक साथ से एक ही साथ इंटरकनेक्टेड है। बिल्कुल बारह is the right answer. Good morning Sonam, Nidhi good morning. तो सारे के सारे चैप्टर्स एक साथ इंटरकनेक्टेड है। चलिए I hope आपको ये बात समझ में आई होगी, कोई डिफिकल्ट क्वेश्चन नहीं है, कोई ऐसा खतरनाक क्वेश्चन नहीं था। Twelve is the right answer.
चलो बिल्कुल बिल्कुल, बहुत अच्छे, बहुत बढ़िया। Twelve will be the right answer. अगला क्वेश्चन, अगला प्रश्न, इसका आंसर कितना होगा? One six six five, one six six five divide by thirty seven, divide by thirty seven plus forty two into five. बहुत ही बेसिक सा क्वेश्चन है, बहुत ही बेसिक सा क्वेश्चन है। बताइए क्या आंसर होगा इसके अंदर? What would be the answer of this question? इस प्रश्न का उत्तर कितना होगा? क्या ये वैल्यू डायरेक्टली थर्टी सेवन से कट जाएगी? क्या ये वैल्यू डायरेक्टली थर्टी सेवन से कट जाएगी? बोलो भैया, क्या हमारे पास थर्टी सेवन, इसको आप आराम से वो करके देख लीजिए, one six six five thirty seven, thirty seven four जा कितना होता है वन ट्वेंटी और ट्वेंटी एट, वन फोर्टी एट, तो हमारे पास कितना आ गया एट आ गया, यहाँ पर वन एट्टी फाइव, तो थर्टी सेवन फाइव जो होता है हमारे पास, थर्टी सेवन फाइव जा हमारे पास, तो हमारे पास फोर्टी फाइव, तो वन एट्टी फाइव आ गया, तो वन एट्टी फाइव तो ये आ गया, और हमारे पास ये कितना होगा टू हंड्रेड टेन होगा, तो five nine three ninety five the right answer. Three ninety five नहीं है क्या इसके अंदर? थ्री नाइन्टी फाइव है ना, कैसी बातें कर रहे हो? ओके फोर्टी फाइव तो यही आ गया हमारे पास, फोर्टी फाइव है, फोर्टी फाइव, क्या दिमाग चल रहा है आज, आज दिमाग ही काम नहीं कर रहा है। फोर्टी फाइव <laughs> क्या दिमाग काम कर रहा है, वन एटी फाइव कहाँ से लेके आ गया मैं? <laughs> चलो टू फिफ्टी फाइव, चलिए सुबह सुबह, चलिए बहुत अच्छे, बहुत बढ़िया। अच्छा हाँ, जिन जिन बच्चों का आज एमटीएस का एग्जाम है, जिन जिन बच्चों का एमटीएस का एग्जाम है, उनको ऑल द बेस्ट, उनको ऑल द बेस्ट, सभी चीज़ों को all the best for your examination, सभी को ऑल द बेस्ट, ठीक है। हाँ हाँ ठीक है, मैं वन एटी फाइव हुआ अपने हिसाब से वन एटी फाइव लिख दिया मैंने, कहीं भी वन एटी फाइव नहीं लिखा तो फोर्टी फाइव था इसका आंसर। इसका आंसर बताएंगे। हमारे पास x की वैल्यू कितनी है हमारे पास zero point zero five, zero point zero five into into zero point three six, ठीक है। ये सब कुछ आपको दे रखा है, इसको दोबारा से लिख लेता हूँ जिससे कि थोड़ा बड़ा बड़ा किधर आएगा, यहीं कहीं सॉल्व कर लें क्या? नहीं नहीं कर लेते हैं यार। Zero point zero five into zero point three six divide by zero point four plus zero point zero five five plus one point five zero upon zero point zero three. बहुत अच्छे, अब सॉल्व कर सकते हैं इसको आराम से। यहाँ पर पॉइंट फोर, इसको पॉइंट नाइन आएगा, है ना। पॉइंट फोर इंटू पॉइंट नाइन जा कितना होता है, पॉइंट थ्री सिक्स आ जाएगा। ये दोनों इंटू होंगे तो कितना आएगा, पॉइंट zero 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 four five आएगा, क्योंकि एक के बाद दो के बाद तो तीन के बाद आएगा zero point zero four five, ठीक है। और zero point zero five five ये प्लस हो जाएगा इसके साथ, तो ये हमारे पास टेन और ये हमारे पास टेन, तो ये आ जाएगा हमारे पास इतना आ जाएगा ज़ीरो पॉइंट वन आ जाएगा। और यहाँ पर दो के बाद दो के बाद तो थ्री फिफ्टी जा, ठीक है, प्लस फिफ्टी, तो आंसर कितना आएगा फिफ्टी, और ये पॉइंट वन, तो आंसर आएगा फिफ्टी पॉइंट वन। तो उत्तर हमारे पास बी ऑप्शन आएगा, उत्तर हमारे पास फिफ्टी पॉइंट वन आ जाएगा, उत्तर हमारे पास फिफ्टी पॉइंट वन आएगा। सेशन को लाइक करते हुए चलेंगे, सेशन को लाइक करते हुए चलेंगे। चलिए बहुत अच्छे, बहुत बढ़िया, फिफ्टी पॉइंट वन आ जाएगा आंसर। बिल्कुल हमने भी बच्चों की तरह किया आराम से, दो के बाद काटा आराम से, तो ये ज़ीरो पॉइंट नाइन है यहाँ पर, ये ज़ीरो पॉइंट नाइन है, ठीक। चलिए fifty point one is the right answer. जल्दी जल्दी भी कर सकते हैं, बट वही है कि क्वेश्चन गलती ना करे तो आप आराम आराम से करें, स्पीड बाद में एक्यूरेसी पहले, स्पीड बाद में एक्यूरेसी पहले। आइए, तो population of a town increase from कहाँ से लेके एक लाख से लेके एक लाख थी हमारे पास, और वो कहाँ तक जाएगी ढाई लाख तक गई, वन लाख से क्या नाम टू पॉइंट फाइव लाख तक, तो हमारे पास बिल्कुल डेढ़ लाख बढ़ गई, वन पॉइंट फाइव लाख बढ़ गई। कितने साल में, पांच साल में। What is the approximate compound interest of population, compound increase <laughs> of population per year, हर साल कितना इंक्रीज हुआ होगा। अच्छा मान लेते हैं कितना इंक्रीज हुआ होगा, सपोज हमारे पास ये सपोज कि हमारे पास वन लाख है, वन लाख है, पहले साल भी हमारे पास एक्स इंक्रीज हुआ, ठीक है, पहले साल भी हमारे पास ऐसे कर सकते हैं कि हमारे पास पहले एक्स से वाई हुआ, अगले साल भी एक्स से वाई हुआ, अब कितनी हो गई एक्स स्क्वायर से वाई स्क्वायर हो गया, एक्स स्क्वायर से वाई स्क्वायर हमारे पास हो गया है, तो हमारे पास वन लाख से वन लाख से टू पॉइंट फाइव लाख हो गया, ठीक। तो आप ऐसे भी कर सकते हो कि चार जीरो से ये चार जीरो कट गई, फाइव टू जा और फाइव फोर जा, फाइव फाइव जा, ठीक है, ऐसे भी कर सकते हो। इनमें से परसेंटेज कौन सा सही लग रहा है आपको, कोई भी परसेंटेज आप लगा के देख सकते हो। ट्वेंटी परसेंट लगाओगे, ट्वेंटी परसेंट लगाओगे, देखो हमारे पास पाँच साल में, सॉरी सॉरी पाँच साल में हुआ है, ये पाँच साल में हुआ है, तो ये तो हर साल इंक्रीज हो जाएगा। टेन परसेंट सबसे छोटा परसेंट लेना पड़ेगा, सबसे छोटा परसेंट लेना पड़ेगा टेन परसेंट, ठीक है, नहीं नहीं सबसे छोटा परसेंट लेना पड़ेगा। ऐसे फाइव ईयर्स में है ना, पाँच साल में है ना वो, तो पाँच साल का मतलब क्या हो जाएगा कि एक दो तीन चार पाँच, फाइव ईयर्स में बन गया है वो, दो तीन चार पाँच। रेशियो भी लेते हैं तो टेन से ट्वेंटी फाइव, ये आपको करना ही पड़ेगा भैया, ये आपको ऐसे इनको इसको लगा के देखना पड़ेगा, आपको टेन परसेंट लगा के देखना पड़ेगा, हंड्रेड टेन पाँच बार कंपाउंड इंक्रीज पॉपुलेशन पाँच साल का तो नहीं निकल पाएगा यार, पाँच साल में तो बहुत ज़्यादा हो जाएगा। Ten thousand, eleven thousand, ten percent तो नहीं आ पाएगा। नहीं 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 बेटा, करते हैं इसको, करते हैं इसको, क्योंकि फाइव इयर्स में प्रॉब्लम आएगी, फाइव इयर्स में प्रॉब्लम आएगी, इसको करते हैं, रुक जाओ, इसको करते हैं। फाइव इयर्स में प्रॉब्लम आएगी इसमें, क्योंकि फाइव इयर्स का मतलब तो ये हो जाएगा ना, फाइव इयर्स का मतलब तो ये हो जाएगा कि हमारे पास, आप इस वाले क्वेश्चन करिए तब तक, फाइव इयर्स का मतलब तो ये हो जाएगा कि यार ये वन लाख था और ये ठीक है, कुछ भी नहीं बैठ रहा है, फाइव फाइव जा फाइव टू जा, बताता हूँ मैं, चलिए इसे करिए आप, नहीं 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 नहीं, चलिए देखते हैं उसे बेटा, देखते हैं। Fifty percent of A is equal to eighty percent of B, पाँच साल नहीं होना चाहिए, यहाँ पर क्वेश्चन में कुछ गड़बड़ी है, एक बार देख लेता हूँ मैं, क्वेश्चन में कुछ गड़बड़ है। ट्वेंटी सही है, अच्छा सर ट्वेंटी सही है तो धन्यवाद। ट्वेंटी ट्वेंटी परसेंट लगा के देखते हैं, वन अपॉन फाइव, तो फाइव से सिक्स हुआ, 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 नहीं सिक्स का मल्टीपल आना चाहिए, नहीं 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 ये भी नहीं सही है, देखते हैं। चलो फिफ्टी परसेंट ऑफ ए हमारे पास, फिफ्टी परसेंट का मतलब half of A, half of A is equal to eighty percent, eighty percent का मतलब कितना होता है four by five of B, ठीक है। तो हमारे पास कितना आएगा A upon B, A upon B की वैल्यू कितनी आएगी हमारे पास, ए अपॉन बी की वैल्यू कितनी आएगी eight upon five, eight upon five. What is the ratio of A to B, A to B हमारे पास रेशियो क्या होगा, ए टू बी हमारे पास रेशियो डी ऑप्शन होगा, डी ऑप्शन होगा। तो बहुत ईजी क्वेश्चन है, मैं सोच रहा हूँ उस वाले क्वेश्चन को, उसकी टेंशन मत लेना, उस वाले प्रश्न को तो हम सोच ही रहे हैं कैसे होगा क्वेश्चन। मैं देखता हूँ कहाँ इसमें गड़बड़ी करी हमने, कहाँ हमारे प्यार में कमी रह गई, कहाँ हमारे प्यार में कमी रही है। चलिए इस वाले क्वेश्चन को देखते हैं। मॉर्निंग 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 भाई लोग, सभी को good morning. A sum of two thousand becomes three one two zero in two years, ठीक है, तीन हजार एक सौ बीस में। What is the rate of simple interest? तो बहुत आसान क्वेश्चन है, ये तो बहुत ही आसान क्वेश्चन है। हमारे पास दो हज़ार से कोई चीज़ तीन हज़ार एक सौ बीस बन गई है, तो तीन हज़ार एक सौ बीस बन गई है कितने यार, दो हज़ार से, तो सिंपल ही बात है एक हज़ार एक सौ बीस हमारे पास कितना आ गया, इंटरेस्ट आ गया, एक हज़ार एक सौ बीस हमारे पास इंटरेस्ट आ गया दो साल में, दो साल में तो इंटरेस्ट हमारे पास एक हज़ार एक सौ बीस है, कहाँ से दो हज़ार प्रिंसिपल है, रेट हमें पता नहीं, टाइम हमें दो साल पता है, टाइम हमारे, तो P R T upon hundred upon hundred तो कटेगा, जीरो से जीरो कटेगा, इसे दो से काटो तो छप्पन, और कुछ बचा हुआ है दो से भी काटोगे तो हमारे पास अट्ठाईस, तो रेट हमारे पास कितना आएगा, अट्ठाईस आ जाएगा। अट्ठाईस इज द रेट। बहुत ईजी क्वेश्चन था ये तो, बहुत ही आसान क्वेश्चन था। Twenty eight percent is the rate, twenty eight percent is the rate, twenty eight percent is the rate मेरे चीतो। चलिए बहुत अच्छे, बहुत बढ़िया, सभी का आंसर बिल्कुल सही आ रहा है। आ, शिवांश, तान्या, मोहम्मद फुकरान, कोमल, ट्वेंटी एट परसेंट। चलो ठीक है, अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन। दिमाग में तो वही चल रहा है कि कैसे फाइव इयर्स में वो लेके जा सकता है। चलिए देखेंगे इस वाले क्वेश्चन का आंसर बताएंगे जल्दी से। चलो देखते हैं। A trader sells an article at twenty percent profit, ठीक है। If he buys it at half of the cost price and sells it at the same price, selling price as before, okay. एक ट्रेडर ने भैया बीस परसेंट प्रॉफिट बेच दिया। बीस परसेंट प्रॉफिट का मतलब कितना होता है कि सौ की चीज हमने कितने की बेच दी, एक सौ बीस की बेच दी। खैर उसने क्या बोला, इफ यदि अगर वो आधे पे बाई करता, आधे पे बाई करता मतलब कितने का बाई करता, पचास का बाई करता, और भैया सेम सेलिंग प्राइस पे बेचता, जैसे कि उसने पहले बेचा उतने का ही बेचता, जैसे कितने का पहले कितने का बेच रहा है, एक सौ बीस का बेच रहा है, अभी भी वो कितने का बेचता है, एक सौ बीस का, तो उसका प्रॉफिट परसेंट कितना होता है, तो पचास और बीस कितना होता है, सत्तर होता है। इतना प्रॉफिट होता किस पे, पचास पे, इंटू भैया हंड्रेड परसेंट, तो सीधी सीधी बात है फाइव ट्वेंटी या तो कितने का प्रॉफिट होता है, वन फोर्टी का होता है। तो आसान है question, C option, one forty is the right option, one forty is the right answer. इस वाले क्वेश्चन में तो कुछ भी नहीं था, इस वाले क्वेश्चन में तो कुछ भी नहीं था। चलिए उस क्वेश्चन का कुछ इलाज करेंगे, कैसे फाइव इयर्स में कर सकते हैं। अप्रॉक्सी आंसर आएगा, एग्जैक्ट तो आंसर आ नहीं पाएगा उसका, अगर आंसर आना भी होगा तो। चलिए बोलो भाई लोग, twenty percent of mark price is equal to fifty percent of cost price. तो twenty percent of mark price, twenty percent of mark price is equal to fifty percent of cost price. ठीक है मेरे भाई लोग, भाई लोगों, आ, ऑप्शन में 150 नहीं है, तो ऑप्शन में तो 150 की बात नहीं करी, आंसर तो 140 है शिवांश जी, ऑप्शन में तो आंसर तो 140 है, 150 कहाँ से आ गया? 0 से 0। तो देखिए एमपी और सीपी हमारे पास, वो हमारे पास रेशियो कितना है एमपी और सीपी का, 5 और 2 आएगा। चलिए if no discount, obvious सी बात है जब आप डिस्काउंट नहीं देते हो तो आप एमपी पे ही बेच देते हो। भैया आपने, आपने आप दुकान पे गए, दुकान पे देखा भैया टैग पे 5 रुपए का है, अब 5 रुपए का टैग लग रखा है, चीज वो 2 रुपए की थी, तो जितने का टैग लग रखा है उतने की बेच दी, कोई डिस्काउंट ही नहीं दिया। तो इसका मतलब कोई चीज 2 की थी 5 की बेच दी डायरेक्टली, 2 की थी डायरेक्टली 5 की बेच दी, कोई भी डिस्काउंट नहीं दिया, ठीक है। तो कितने का प्रॉफिट आ गया हमारे पास, 3 का प्रॉफिट आ गया, किस पे, 2 पे, तो 3 का प्रॉफिट आ गया 2 पे, तो हमारे पास 150 is the right answer, 150 is the right answer, क्योंकि हम कैसे 2 पे 3 का प्रॉफिट तो किससे 100 से इंटू कर लेंगे, तो 50 इंटू 3 150 आएगा आंसर। बहुत अच्छे, बहुत बढ़िया। चलिए मॉर्निंग मॉर्निंग मॉर्निंग, बहुत अच्छे, बहुत बढ़िया। सेशन को लाइक करते हुए चलेंगे, सेशन को लाइक करते हुए चलेंगे। तब तक मैं तुम्हारे लिए सोचता रहता हूँ कि उसका उत्तर क्या हो सकता है, क्या बेटर वे बन सकती है उस वाले क्वेश्चन की, क्योंकि हमारे दिमाग में तो अप्रोक्सीमेशन की वैल्यू के अलावा कोई और वैल्यू आ ही नहीं रही है। चलिए देखते भैया अगला क्वेश्चन, इस वाले क्वेश्चन का आंसर कितना होगा भाई? क्या कह रहे थे, average age of husband wife and the children, दो साल पहले, दो साल पहले उन सभी का एवरेज कितना था, 20। ध्यान रखना, ध्यान रखना, आज हम 3 लोग हैं, हम 3 लोग हैं, हम 3 लोग हैं, हमारा एवरेज मान लो 15 है। 3 साल बाद हम मिलेंगे, 3 साल बाद हम मिलेंगे, 3 साल बाद मिलेंगे, तो हमारा एवरेज कितना होगा, 18। जितने साल हम बाद मिलेंगे, जितने साल बाद हम मिलेंगे उतने ही हमारे साल ऐड हो जाएंगे, तो एवरेज भी उतना ही बढ़ जाएगा, एवरेज भी उतना ही बढ़ जाएगा। ऐसे ही यहाँ पर हमारे पास 3 है, हमारे पास 3 लोग हैं, हस्बैंड है, वाइफ है और चाइल्ड है। 2 साल पहले उनकी एवरेज कितनी है, 28 है, 2 साल पहले। अब कितनी होगी प्रेजेंट में, कितनी होगी प्रेजेंट में उनकी एवरेज एज कितनी होगी, 30 होगी। प्रेजेंट में एवरेज एज उनकी 30 होगी, तो सम कितना होगा उनका, सम कितना होगा हस्बैंड वाइफ और चाइल्ड का, हस्बैंड वाइफ और चाइल्ड का सम कितना होगा, thirty three, thirty into three नब्बे। तो इन तीनों का जो सम होगा वो कितना होगा, 90 होगा। अगर 2 साल पहले उनका एवरेज 28 है तो प्रेजेंट में उनका जो हमारे पास एवरेज होगा वो 30 होगा, उतना ही आगे बढ़ जाएगा। सम कितना हो, 90। अच्छा, उसका उसने क्या बोला, and the average age of husband and child, husband और चाइल्ड का जो एवरेज एज है, हस्बैंड और, अ, चाइल्ड का जो एवरेज एज है 5 साल पहले, 5 साल पहले 21 था, पांच साल पहले इक्कीस, तो अब कितना होगा, छब्बीस होगा, प्रेजेंट में छब्बीस होगा। अरे भैया पांच साल पहले हमारे पास इक्कीस है तो अब प्रेजेंट में कितना होगा, छब्बीस, पांच साल आगे बढ़ जाएगा, पांच साल आगे बढ़ जाएगा तो छब्बीस हो जाएगा। तो इनका सम कितना होगा, इनका सम हमारे पास कितना आएगा, छब्बीस इंटू दो कितना होता है, छब्बीस इंटू दो कितना होगा, फिफ्टी टू। चलिए तो हमारे पास किसकी एज निकालनी है, वाइफ की। तो हमारे पास हस्बैंड, वाइफ और चाइल्ड का हमारे पास सम कितना है, नाइन्टी है, और हमारे पास हस्बैंड और चाइल्ड का हमारे पास कितना है, फिफ्टी टू है। तो तो हमारे पास वाइफ तो यही आ रही है, ये माइनस हो जाएगा fifty, thirty eight. Answer is A option, answer is A option. चलिए बहुत अच्छे, बहुत बढ़िया, बहुत सिंपल सा क्वेश्चन था, कोई डिफिकल्ट क्वेश्चन था नहीं, नॉर्मल एवरेज क्वेश्चन है, नॉर्मल एवरेज क्वेश्चन है, कोई अलग बात नहीं है इसके अंदर, ठीक है, नॉर्मल एवरेज क्वेश्चन। चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे, अगला क्वेश्चन देखेंगे। Thirty eight is right answer, thirty eight is right answer. चलो A can do a certain work in nine days. A हमारे पास ये किसी काम को नौ दिन में कर पाता है, ए किसी काम को नौ दिन में कर पाता है, बिल्कुल सही, सभी का आंसर बिल्कुल सही आ रहा है, A is the right option. हाँ, किसी काम को ए नौ दिन में कर पाता है, ए हमारे पास क्या है, नौ दिन हो गया है। उसने क्या बोला हुआ है, B is eighty percent more efficient than A. जो बी है हमारे पास वो अस्सी परसेंट ज्यादा एफिशिएंट है। अस्सी परसेंट का मतलब कितना होता है, फोर अपॉन फाइव। अस्सी परसेंट ज्यादा एफिशिएंट है किससे, ए से, ए से ज्यादा क्षमता वाला है। ए से देख रहे हैं, ए से देख रहे हैं तो ए की क्षमता अगर पांच है तो बी की क्षमता चार ज्यादा है, तो बी की क्षमता कितनी होगी, नौ होगी। और अगर आपको शक है तो आप कह सकते हो ए से ज्यादा है तो अगर ए हंड्रेड है तो ये वन एट्टी है, अस्सी परसेंट देखो ज्यादा हो गई। अगर आप रेशियो निकालना चाहते हो तो टू फाइव जा और टू नाइन जा, है ना, तो आपको वैसे भी निकल जाएगा, फाइव रेशियो नाइन होगा। अगर आपको समझने में तकलीफ होती है तो मैंने आपको वैसे ही बता दिया। तो इनकी ये क्या हो जाएगा, इनकी हमारे पास एफिशिएंसी का रेशियो। अब ए की क्षमता तो पांच है, ए की क्षमता तो हमारे पास क्या है, पांच है, तो टोटल काम कितना होगा, टोटल वर्क हमारे पास कितना होगा, ए कितने दिन में करता है, नौ दिन में करता है, ए नौ दिन में करता है, और ए की क्षमता कितनी है, ए की क्षमता है पांच, ए की क्षमता है पांच, इतना भैया ये हमारे पास काम है, ये हमारे पास काम है पैंतालीस। दोनों मिलके करेंगे, how many days B and A two, अच्छा एक साथ काम करेंगे तो पैंतालीस काम अगर एक साथ मिलके करना है, एक साथ मिलके कितनी एफिशिएंसी है इनकी, चौदह, तो पैंतालीस काम एक साथ मिलके करना है तो पैंतालीस अपॉन चौदह, इतने दिन लगेंगे। चौदह तिया कितने होते हैं हमारे पास, ये आ जाएगा बयालीस आएगा, और चलिए तीन तिया तीन तीन बटे चौदह, या फिर पैंतालीस बटा चौदह इज द राइट आंसर. किधर गया, A option is the right option. Session को लाइक करते हुए चलेंगे सभी के सभी चीजें, सेशन को लाइक करते रहेंगे। फोर्टी फाइव अपॉन फोर्टीन, पैंतालीस बटे चौदह इज द राइट ऑप्शन.
चलो कह रहे सर इजी था, बिल्कुल इजी था। The speed of training including stoppages, चलिए बहुत अच्छा क्वेश्चन है, इसको करिए, इसको करिए, इसको मैं आपको बिल्कुल करने के देता हूं, इसको मैं बिल्कुल आपको करने के लिए देता हूं कि भैया आप लोग करके बताइए इस वाले क्वेश्चन का आंसर कितना आएगा। What would be the answer of this question, इस प्रश्न का उत्तर कितना होगा। इसका एक सिंपल सा फॉर्मूला होता है, इस वाले क्वेश्चन का एक सिंपल सा फॉर्मूला होता है, जानना चाहोगे ऐसे वाले क्वेश्चन का फॉर्मूला क्या होता है डायरेक्टली? बोलो भाई लोग, बोलो। ऐसे वाले क्वेश्चन का डायरेक्टली फॉर्मूला होता है स्टॉपेज वाला। क्या होता है? The speed of a train, एक स्पीड है हमारे पास ट्रेन की, आ, अगर स्टॉपेज मिला जाए, मतलब कोई कहीं जा रहे हैं, रुकी फिर रुकी फिर रुकी फिर रुकी फिर रुकी फिर आगे पहुंच गई, या फिर बिना स्टॉपेज के डायरेक्टली पहुंच गई, ये दो टाइप के है। अगर स्टॉप हो हो के जा रहा है तो स्पीड कितनी है, ओवरऑल स्पीड कितनी है कि 75, बिना रुके जा रही है तो स्पीड कितनी है 90, ऐसे बोल रखा है। How many minutes, तो कितने पर घंटे हमारे पास कितना रुकती है। तो देखिए इसका डायरेक्टली फॉर्मूला होता है, हमेशा के लिए दिमाग में रख ले, हमेशा के लिए दिमाग में रख ले, जो नॉर्मल जो बिना रुके फास्ट स्पीड माइनस जो स्टॉपेज वाली स्पीड है अपॉन फास्ट स्पीड, ये हमारे पास, ये हमारे पास मिनट्स आ जाते हैं कि पर आवर कितने मिनट रुकी, पर आवर हर घंटे वो कितने मिनट रुकी, वो रुक जा, आया, आंसर आ जाता है। तो 90 माइनस 75 अपॉन 90, ठीक है, तो कितना आएगा हमारे पास 15 अपॉन 90 आ जाएगा। तो 15 1 अपॉन 6, 1 अपॉन सिक्स मिनट, और 1 अपॉन सिक्स किसका, पूरे 60 का, तो इसका मतलब 10 मिनट पर आवर, 10 मिनट पर आवर भैया रुकी है। तो एक घंटे वही पूछ रहा है how many minutes per hour, प्रति घंटे कितना रुकी है, तो 10 मिनट रुकी है, हर, हर हमारे पास घंटे में 10 मिनट रुकी है, हर घंटे में 10 मिनट रुकी है, ठीक है। प्रगति जी गुस्सा क्यों कर रहे हो, 10 ही मिनट तो आंसर आएगा, देखो 10 मिनट आंसर आ गया। तो ये ध्यान रखेंगे, ठीक है, आज के बाद हमेशा ये वाला चीज ध्यान रखेंगे, हमेशा इस चीज को ध्यान रखेंगे। कितने घंटे पर मिनट वो रुके हैं, तो हमारे पास फास्ट माइनस जो हमारे पास है, जो स्टॉपेज वाली स्पीड है अपॉन जो हमारे पास बिना रुके स्पीड है उससे। चलिए निधि 15 नहीं 10 आएगा, दीना अभी भी 15 बोल रहे हैं, अभी भी 15 पे लगे पड़े हैं, पूरा बताने के बाद भी 15 15 कर रहे हैं, क्या करते हो तुम ऐसा। चलो good morning Upesh ji, good morning, good morning, good morning. बोलो भाई लोग, what would be the answer of this question, इस प्रश्न का उत्तर कितना होगा, इस प्रश्न का उत्तर कितना होगा।
हेलो हेलो चलिए भैया हमारे पास ए माइनस फोर क्यूब मतलब हमारे पास लगभग लगभग क्या दे रखा है, ए माइनस बी का होल क्यूब दे रखा है। अभी ए माइनस बी का होल क्यूब क्या होता है, a cube minus three A square B minus three A B square minus हमारे पास बी क्यूब। अब कम से कम इतना तो हमें पता होना ही चाहिए, या फिर इस फॉर्मूले को कुछ लोग ऐसे ही बोलते हैं ए क्यूब माइनस है ना थ्री ए बी, अंदर क्या होता है A minus B minus B cube, कुछ भी बोल लो तो वो तो आपकी मर्जी है। ये माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, ठीक है, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, एक चीज़ प्लस होगी शायद। चलो देखते हैं इसको, इसको भी यूज़ ना करो, अगर फॉर्मूले को भी यूज़ ना करो आप, अगर फॉर्मूले को भी यूज़ ना करो तो डायरेक्टली आप देख सकते हो हमारे पास ए क्यूब सब में है और बी क्यूब जो होगा माइनस का होगा, बी क्यूब माइनस का होगा तो ये दोनों तो आंसर आ नहीं सकते, बचे ये दोनों ऑप्शन, बचे ये दोनों ऑप्शन, तो हमारे पास एक माइनस होगा एक प्लस होगा, तो यही वाला उत्तर सही है, यही वाला उत्तर सही है हमारे पास। क्यों? क्योंकि हमारे पास a cube minus three A square B और यहाँ पर plus a three B square, three A B square आएगा, माइनस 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 सिक्सटी फोर। चलिए ठीक है, क्या बात क्लियर है? Okay, now moving on to next question, moving on to next question, अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। इस वाले का उत्तर क्या होगा? ये तो खैर काफी इजी क्वेश्चन है, इसका आंसर आप जल्दी से दे देंगे, ये तो आपको रटा रटाया होना चाहिए इसका उत्तर तो। जय श्री महाकाल श्यामू श्यामू जी, इसका उत्तर तो आपको रटा होना चाहिए। सेशन को लाइक करते हुए आगे बढ़ेंगे, सेशन को लाइक करते हुए आगे बढ़ेंगे। इसको बताइए भैया, y plus one upon y अगर थ्री है तो हमारे पास y cube plus one upon y cube कितना है, y cube plus one upon y cube कितना है, बोलो भाई लोग, y cube plus one upon y cube कितना है? आपको फॉर्मूला पता होना चाहिए, आपको फॉर्मूला पता होना चाहिए बिल्कुल विक्रम जी, कि अगर हमारे पास y plus one upon y कितना है, k है, ठीक है, यदि y plus one upon y अगर k है तो y cube plus one upon y cube हमारे पास कितना होता है, k cube minus three k होता है, k cube minus three k। तो k cube मालूम हमारे पास k कितना है, थ्री, थ्री का क्यूब हमारे पास माइनस थ्री इंटू थ्री, तो ट्वेंटी सेवन माइनस नाइन हमारे पास कितना आएगा, अट्ठारह आएगा, तो अट्ठारह इज राइट ऑप्शन, अलग से लिखा हुआ है अट्ठारह। चलिए ये हमारा उत्तर होता है, बिल्कुल बहुत अच्छे, बहुत बढ़िया। सेशन को लाइक करते रहेंगे साथ साथ।
तो देखो पता नहीं कहाँ से चौबीस लेके आ रहे हैं आंसर, पूरा आंसर बता देते हैं, ये कह रहे हैं ये हमारा आंसर अलग आ रहा है सर, आपसे बिल्कुल अलग आ रहा है। ये भी बहुत इजी क्वेश्चन है, बिल्कुल बिल्कुल। ये हमारे पास टू दे रखा है, ये भी हमारे पास टू दे रखा है, हमें निकालना है A square plus one upon A square और B square plus one upon B square. तो again A plus one upon A दे रखा है two, A plus one upon A अगर टू दे रखा है तो A square plus one upon A square कितना होगा, two square minus two, K square minus two होता है, चार माइनस दो दो आ जाएगा। सिमिलरली हमारे पास B plus one upon B अगर टू दे रखा है तो B square plus one upon B square कितना आएगा, two square minus two, that means two आएगा। तो दो ही आएगा, दो आएगा, दो दो कितना होता है, चार होता है। सिंपल, बहुत ज़्यादा सिंपल क्वेश्चन। और कमाल की बात ये आपके प्रीवियस ईयर क्वेश्चन हैं, ठीक है, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन हैं आपके, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है। चलिए अगला क्वेश्चन, अगला question, in a triangle ABC, एक ट्रायंगल हमारे पास ए बी है, राइट एंगल ट्रायंगल है, ट्रायंगल हमारे पास ABC, right angle triangle, right angle triangle बोल रहा है ना, और कहां पर है राइट एंगल, एंगल ए पे। अच्छा ए बी चार सेंटीमीटर है हमारे पास ये, okay, value of cot B और कॉट सी निकालनी है, और ए बी की वैल्यू चार सेंटीमीटर है, बी सी की वैल्यू पाँच सेंटीमीटर है, ठीक है। समकोण त्रिभुज, एंगल ए नब्बे डिग्री, ए बी चार सेंटीमीटर, बी सी पाँच, हमें क्या निकालना है, cos B plus cot C, cos B plus cot C. चलिए बता देता हूँ मैं आपको क्वेश्चन, आपको अगर समझ से समझ में नहीं आया तो उसको बता देता हूँ मैं। एंगल ए हमारे पास नाइन्टी डिग्री है, इसे बी मान लेता हूँ, इसे सी मान लेता हूँ। अब हमारे पास उसने बोला हुआ है कि चार, ए बी हमारे पास चार है और बी सी हमारे पास पाँच है, तो ये हमारे पास तीन हो जाएगा। चलिए, क्योंकि तीन चार पाँच होता है ना, जो हमारे पास वो होता है ट्रिपलेट होता है, वो तीन चार पाँच होता है। अगर ये चार दे रखा है, ये पाँच, तो ये कितना होगा, तीन हो जाएगा। कॉस बी, कॉस बी मतलब यहाँ से देख रहे हैं, यहाँ से देखें तो कॉस बी ये हमारे पास बेस हो जाएगा, cos B upon four upon five plus cot C, cot C मतलब क्या होता है, बेस अपॉन परपेंडिकुलर, मतलब यहाँ से देख रहा है, यहाँ से कॉट सी मतलब यहाँ से देख रहा है, तो यहाँ से ये बेस है अपॉन परपेंडिकुलर फोर, तो हमारे पास उत्तर कितना होगा, सोलह प्लस पंद्रह अपॉन बीस, तो हमारे पास कितना आएगा, थर्टी वन अपॉन ट्वेंटी। तो answer is D option, answer is D option. Thirty one upon twenty मतलब हमारे पास आंसर कितना आएगा, डी ऑप्शन आ जाएगा, आंसर हमारा उत्तर डी ऑप्शन।
देखो जब यहां से देखते हैं तो बेस हमारे पास ये हो जाएगा, तभी तो हमारे पास कॉट भी कितना है, कॉस भी कितना है, कॉस भी यहाँ से देख रहे हैं तो चार बटे पाँच। उसके बाद कॉट्स यहाँ से देख रहे हैं तो बेस अपॉन परपेंडिकुलर तो तीन बटे चार, ठीक है। शुभांगी ट्वेंटी सेवन अपॉन ट्वेंटी नहीं, थर्टी वन अपॉन ट्वेंटी है ना। इतने घटिया क्वेश्चन को प्लीज गलत ना करें। इकतीस अपॉन बीस आएगा answer, D option is the right answer. चलिए अगला क्वेश्चन, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। इस वाले को उत्तर बताएंगे। Which of the following is the value of theta. यहाँ जीरो आएगा क्या? यहाँ जीरो आएगा शायद बच्चों, हाँ यहाँ जीरो आएगा। अभी कोई यहाँ थीटा कैसे लिखा हुआ है, यहाँ जीरो आएगा, ये जीरो है, ये जीरो है, इसे काट दो, इसे काट दो, ये सामने इसके कितना है, जीरो है, इसके बराबर जीरो है, ये बराबर में जीरो है, बराबर में जीरो मैं यहाँ पर लिख देता हूँ cos square theta minus cos theta is equal to zero. तो थीटा की वैल्यू क्या होगी? ये क्वेश्चन मेंस में आएगा <laughs> आएगा तो पता नहीं, बट हाँ आ चुके हैं, है ना, आएगा वाएगा का तो पता नहीं, बट हाँ एग्जाम में आ चुके हैं। <laughs> मासूम बालक हमारे, क्वेश्चन आसान है तो बोलते हैं कि सर ये एडवांस में ये मेंस में देखो अब सिक्सटी डिग्री रखेंगे तो भैया सिक्सटी रखेंगे तो वन अपॉइंट टू तो वन अपॉइंट फोर आ जाएगा, और ये वन अपॉइंट टू जीरो तो आने से रहा, तो ये तो उत्तर नहीं होगा। नब्बे लगाएंगे, नब्बे लगाएंगे तो हमारे पास कितना आएगा, जीरो माइनस जीरो, बताओ क्या उत्तर आएगा, माइनस टू भी है साथ में, ये माइनस टू भी हमने मिस कर दिया, माइनस टू भी है साथ में, तो हमारे पास, हमारे पास कॉस स्क्वायर थीटा है, माइनस टू है और माइनस टू है और प्लस में, प्लस में हमारे पास कॉस थीटा है। तो हमारे पास अगर नब्बे लगा नहीं सकते क्योंकि जीरो जीरो माइनस टू बच जाएगा, ये भी नहीं लगा सकते, थर्टी लगाएंगे तो ये टू बाय, ठीक है, थ्री बाय फोर आ जाए, चलो माइनस टू प्लस रूट नाइन, नहीं ये भी नहीं आएगा, ये भी नहीं आएगा, जीरो डिग्री बचता है यार, जीरो डिग्री बचता है, जीरो डिग्री लगा के देखते हैं एक बार, जीरो डिग्री लगा के देखते हैं, फिर साठ भी लगा के देखेंगे, देखते हैं भैया उत्तर क्या आता है। जीरो डिग्री वन आ गया, माइनस टू और प्लस वन आ गया, तो उत्तर यही आएगा जीरो डिग्री।
अबे नब्बे डिग्री कहाँ से आ जाएगा, नब्बे डिग्री कहाँ से, सेशन को लाइक कर दीजिए भैया, नब्बे डिग्री कहाँ से आ जाएगा, नब्बे में तो ये भी जीरो हो जाएगा और ये भी जीरो, जीरो और जीरो, फिर माइनस टू, आंसर तो माइनस टू बच जाएगा ना। बराबर किसके लेके आना है, जीरो के बराबर लेके आना है, जीरो के बराबर लेके आना है, तो माइनस टू थोड़ा बनना चाहिए, बचना चाहिए। तो नाइन्टी डिग्री आंसर नहीं होगा, साठ भी नहीं होगा, तीस भी नहीं होगा, एक ही ऑप्शन होगा डी ऑप्शन। ऋतुपोन चेतिया ऑफिशियल जी, सबसे इंपॉर्टेंट बुक जो किसी भी एग्जामिनेशन के लिए होती है, चाहे वो आपका एमटीएस का हो, चाहे सीएचएसएल का हो, चाहे सीजीएल का हो, previous year question is the best book, previous year question is the best book, ठीक है। जिन भी चीतों का हमारे पास एमटीएस का एग्जाम है उन सभी को बहुत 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 बधाई है, ठीक है। अब देखिए किसके बराबर आता है, one upon root three tan alpha. Tan alpha हमारे पास वन अपॉन रूट थ्री किसके बराबर आता है, ये क्या होना चाहिए, तीस डिग्री होना चाहिए, तो अल्फा किसके बराबर है, थर्टी डिग्री के बराबर। अच्छा टेन बीटा हमारे पास, टेन बीटा हमारे पास किसके बराबर है, रूट थ्री, तो बीटा हमारे पास, बीटा हमारे पास किसके बराबर आएगी, सिक्सटी डिग्री। हमें क्या निकालना है, cos alpha plus beta. Alpha हमारे पास तीस, बीटा हमारे पास साठ, तो तीस प्लस साठ हमारे पास अल्फा प्लस बीटा, तो कॉस नाइन्टी, और कॉस नाइन्टी कितना होता है, जीरो होता है, तो आंसर कितना आएगा, B option zero, B option zero, ठीक है। तो alpha tan alpha one upon root three कब होता है, जब अल्फा तीस डिग्री होता है, टेन बीटा रूट थ्री जब बीटा साठ होता है, तो अल्फा प्लस बीटा तीस प्लस साठ नब्बे होता है, तो कॉस नाइन्टी कितना होता है, जीरो होता है, तो answer is zero, answer is zero. पता नहीं विक्रम सिंह जी का आंसर वन आ रहा है, सोनम रानी जी का वन आंसर आ रहा है, अभी भी आ रहा है, अन्ना सद्दाम जेएमटी जी का भी पता नहीं क्या वन आ रहा है, कहां से आ रहा है आप लोगों का वन। ट्रिग्नोमेट्री देख के नींद नहीं, ट्रिग्नोमेट्री देख के आंख खुल जानी चाहिए, क्योंकि यही नहीं आता है, इसी को अच्छा करना है, इसी को अच्छा करना है। चलिए इसे बताइए, तो बहुत ही आसान क्वेश्चन है, तो बहुत ही आसान क्वेश्चन है। पॉइंट डीईएफ, हमारे पास एक सर्कल है, हमारे पास एक सर्कल है, पॉइंट डीईएफ सभी के सभी सर्कमफ्रेंस ऑफ उस पे, ठीक है। सेंटर हमारे पास ओ है, सेंटर हमारे पास ओ है, और डीईएफ, चलो एक डी ले लेते हैं, एक ई ले लेते हैं और एक एफ ले लेते हैं। तो पॉइंट डीईएफ, चलो कितना है हमारे पास, अड़तालीस डिग्री है। क्या निकालना है, डीओएफ। ऐसे पता लगा मुझे कि डीओएफ। अब आप खुद ही बताइए, जितना एंगल यहाँ पर होगा उसका डबल एंगल यहाँ होता है, सेंटर पे होता है, तो यहाँ कितना होगा, 96 डिग्री होगा। अड़तालीस वहां पर है तो 96, ठीक है, 96 डिग्री, तो बहुत ईजी है, छियानवे डिग्री।
चलो सभी को ऑल द बेस्ट, सभी को very very much all the best. ठीक है, आप जरूरी थोड़ा ना है कि ई यहीं पर लेते, आप जरूरी नहीं ई वहीं पर लेते। देखो डी ओ एफ तो, डी ओ एफ तो लेना ही पड़ेगा, इसको ओ है, ये डी है हमारे पास, ये एफ है, ये तो लेना ही पड़ेगा। आप इधर ले लो ई, इधर ले लो ई, इधर ले लो ई, वो तो उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। सेंटर पे एंगल डबल ही आएगा, सेंटर पे एंगल डबल ही आएगा। अब ये वाला क्वेश्चन, ये वाला क्वेश्चन आप सभी के लिए क्या है, होमवर्क है। ये वाला क्वेश्चन आप सभी के लिए होमवर्क है, सभी चीतों के लिए वाला क्वेश्चन क्या है, होमवर्क है। सभी के सभी होमवर्क देखेंगे, बट ये वाला तो आपका होमवर्क है, इसका स्क्रीनशॉट ले लेना। हमारी आज जो हमने एक क्वेश्चन हमने छोड़ा है उसे करके भी तो जाना है हमें, ऐसा थोड़ा है कि उस क्वेश्चन को करना नहीं है, उस क्वेश्चन को करना नहीं है, उसको क्वेश्चन कर, करके भी जाना है। कहाँ गया वो क्वेश्चन? ये भी नहीं है वो क्वेश्चन, ये भी नहीं है वो क्वेश्चन, ये भी नहीं है वो क्वेश्चन, इससे पहले का है शायद, हाँ ये रहा। देखो ये वाला क्वेश्चन हमने किया नहीं था। आ, पाँच साल में टेन परसेंट तो बना देगा। एक काम करते हैं, मैं ले लेता हूँ, पहला ही ऑप्शन लेता हूँ, पहले ऑप्शन उठाना स्टार्ट करते हैं, ऑप्शन उठाना स्टार्ट करते हैं। पाँच साल है तो पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा। कंपाउंड की बात कर रहा तो पहला, पहले साल बीस, अगले साल भी बीस परसेंट मान लो, क्योंकि पहला ही ऑप्शन उठा लिया हमने, तो अप्रॉक्स वैल्यू ही आ सकती है हमारे पास। हाँ इसने बोला भी हुआ है, अरे इसने बोला भी हुआ है अप्रॉक्सीमेट वैल्यू निकालने के लिए। चलिए तो क्या आएगा हमारे पास, twenty plus twenty plus twenty into twenty, इसे बोलते हैं सक्सेसिव रेट। ऐसे ही कर सकते हैं, तो कितना आएगा फोर्टी, और ये हमारे पास कितना आएगा फोर आएगा, तो फोर्टी फोर। ऐसे ही अगले दो सालों का ट्वेंटी और ट्वेंटी, वो भी कितना आएगा फोर्टी फोर आएगा। सक्सेसिव कितना आया फोर्टी फोर आया, इन दोनों का भी सक्सेसिव कितना आएगा फोर्टी फोर आएगा, और लास्ट साल कितना बचेगा ट्वेंटी बचेगा। चलो ये पहले और दूसरे साल का एक साथ मिला के है, ये तीसरे और चौथे साल का एक साथ मिला के है, और ये हमारे पास पांचवें साल का। अब इन दोनों को करेंगे तो forty four plus forty four plus forty four into forty four upon hundred, ठीक है। तो यहाँ कितना आएगा एट्टी एट आएगा। फोर्टी फोर को फोर्टी फोर से इंटू करेंगे तो फोर्टी फोर हमारे पास फोर्टी फोर से इंटू हो रहा है, तो सिक्सटीन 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 कितना बत्तीस और एक थर्टी थ्री, सोलह और एक वन नाइनटीन पॉइंट थ्री सिक्स आ जाएगा। तो नाइनटीन पॉइंट थ्री सिक्स, ये नीचे सौ है ना, दोनों को प्लस करेंगे ट्वेंटी अगर प्लस होएगा तो एटी एट में अगर ट्वेंटी प्लस होता है तो हमारे पास कितना आएगा एक सौ आठ आएगा, तो एक सौ one zero seven point three six, one zero seven point three six. तो one zero seven point three six को वन जीरो सेवन ले लेता हूँ मैं, वन जीरो सेवन ले लेता हूँ अप्रॉक्स वैल्यू। आगे फिर से क्या प्लस करना है ट्वेंटी प्लस करना है, ट्वेंटी, और फिर इसका इनका फिर से सक्सेसिव लगाना है वन हंड्रेड सेवन इंटू ट्वेंटी, ठीक है। पहले इन दोनों का सक्सेसिव फोर्टी फोर आया, इन दोनों का सक्सेसिव फोर्टी फोर आया, फिर फोर्टी फोर और फोर्टी फोर का एक साथ मिला के one hundred seven point three six आया, फिर जो आया इन चार साल का one hundred seven point three सिक्स, उसे पाँच साल के ट्वेंटी परसेंट के साथ लगा दिया लगा दिया मैंने, तो यहाँ पर कितना है वन थर्टी सेवन और ये फाइव आ जाएगा, फाइव से काटेंगे, फाइव कहाँ तक, फाइव टू जा और फाइव वन जा और फाइव, ठीक है, तो वन थर्टी सेवन और ट्वेंटी कितना हुआ वन फोर्टी सेवन, वन फिफ्टी सेवन, ठीक है। तो हमारे पास ये लगभग लगभग वन फिफ्टी परसेंट के आसपास जा रहा है, वन फिफ्टी प्लस जा रहा है, वन फिफ्टी परसेंट प्लस प्लस जा रहा है, और यहाँ one fifty plus percent plus जा रहा है। और यहाँ भी देखिए, यहाँ भी देखिए वन लाख, वन लाख से टू पॉइंट फाइव लाख जा रहा है, तो कितना लाख बढ़ गया, वन पॉइंट फाइव लाख बढ़ गया, किस पे वन पॉइंट फाइव लाख या वन लाख, इतना लाख बढ़ गया, एक दो तीन चार पाँच, एक दो तीन चार पाँच, किस पे वन लाख पे। तो हमारे पास बिल्कुल यहाँ भी हमारे पास वन फिफ्टी परसेंट हो जा रहा है। फिफ्टीन अपॉइंट टेन का मतलब कितना, देखो पंद्रह, आपको देखो डेढ़ लाख बढ़ गया किस पे, एक लाख पे, डेढ़ लाख बढ़ गया एक लाख पे, डेढ़ लाख बढ़ा है एक लाख पे तो एक सौ पचास परसेंट बढ़ा है, और यहाँ भी हमारे पास एक सौ पचास परसेंट ए ही ऑप्शन आ रहा है, तो यही उत्तर होगा, ए ही ऑप्शन होगा इसका। थर्टी सेवन नहीं ट्वेंटी सेवन होगा, एक मिनट रुक जाओ, अच्छा हाँ ट्वेंटी सेवन होगा, वही है। फिर भी हमारे पास ये बिल्कुल इन दोनों को प्लस करेंगे वन ट्वेंटी सेवन होगा, फिर भी हमारे पास ये वन फिफ्टी प्लस ही जा रहा है, वन फिफ्टी प्लस ही जा रहा है। आगे आप देखना वन फिफ्टी के आसपास या वन फोर्टी नाइन समथिंग जाएगा, तो लगभग लगभग ये हमारे, और वहाँ भी वन फिफ्टी परसेंट जा रहा है, that means हमारे पास ए ही ऑप्शन आंसर आएगा, तो twenty percent is the right option. अब ये पाँच साल के लिए तो बहुत बड़ा क्वेश्चन हो गया। चलिए ये तो था हमारा आज का सेशन, लास्ट वाला क्वेश्चन आप करके आना। जिन भी बच्चों को नहीं पता है, चार सितंबर लास्ट डेट है, आज आप सभी को पता है, आज पहली डेट हो जाएगी, तो आपको adda twenty four seven dot com पे जाना है, क्योंकि इंपॉर्टेंट आपका एक फॉर्म है वो अभी ड्यू है, चार सितंबर को उसकी लास्ट डेट है। तो जिसने भी अभी तक फॉर्म नहीं भरा, जो ग्रेजुएट है, जो ग्रेजुएट है और जिसने भी वो वाला फॉर्म नहीं भरा है, जल्दी से फॉर्म भर दीजिए। थर्टीन लाख, थर्टीन लाख, तेरह लाख उसकी सैलरी है, ग्रेजुएट बच्चा उसके लिए चाहिए, और आप उस फॉर्म को भर सकते हैं। डबल ए आई का एग्जाम है, adda twenty four seven dot com पे जाना, एस एस सी पे जाना और डबल ए आई, ये आपके पास हमने बैच लेके आए हो। आ, एक बहुत ही प्रॉपर तरीके से ये वाला बैच है जिसके अंदर आ, अभी आपको और कहीं नहीं मिलेगा, हम ही करा रहे हैं, तो और हमने पहले भी स्टूडेंट्स निकाले हैं इसके अंदर, तो आप इस बार भी ज्वाइन कर सकते हैं। हमारे पास ये बैच स्टार्ट हो रहा है, अभी नहीं, बारह सितंबर से आराम से बैच हो रहा है। इसकी जो एग्जाम डेट है वो अब तक नहीं आई है, टू बी शेड्यूल्ड है, तो आराम से आ सकती है। आपके पास दो ढाई तीन महीने है। इसके अलावा हम आपको प्रैक्टिस भी कराएंगे, इसमें हैंड रिटन नोट्स भी मिलेंगे। तो जिन बच्चों ने अभी तक ज्वाइन नहीं किया जल्दी से ज्वाइन कर सकते हैं। One five nine nine is the fee, but अगर आप बाय now पे क्लिक करते हैं तो वाई वाई सेवन सिक्स थ्री लगा देना, क्या लगा देना, Y seven six three, seven nine sixty three, Y seven six three apply करना, तो ये वन टू सेवन नाइन का हो जाएगा। ये पहले वन फोर सेवन वन का था, पहले ये वन फोर सेवन वन का था, अब ये और भी कम हो गया वन टू सेवन नाइन का, मतलब और भी आपके वो कम हो गया। अगर इसको आप वेबसाइट से लेते हैं तो आपको इतना पड़ेगा, बट अगर आप वेबसाइट से नहीं लेते और अगर आप ऐप से लेते हैं, अड्डा की ऐप डाउनलोड करते हैं, क्योंकि आपको पीडीएफ भी वहीं मिलेगी, अड्डा की अगर आपके पास ऐप होती है तो वहां पर आप क्विज लगाते हैं, सब्जेक्ट वाइज क्विज लगाते हैं, तो वहां पर और कम हो जाएगा इसका प्राइस। तो आपकी जो फीस होगी वो वन टू सेवन नाइन से और भी कम हो सकती है। तो Y seven six three, seven nine six three, Y seven six three आपको कोड लगाना है। आपको कोई टेस्ट सीरीज चाहिए, आपको बुक चाहिए, ई बुक चाहिए, तो वाई सेवन सिक्स थ्री एस ये आप लगा सकते हैं, ठीक है। तो ध्यान रखेंगे अपना। आ, कोशिश की है हमने कि सारे के सारे क्वेश्चंस कवर हो जाए, कोई क्वेश्चन हमने छोड़ा नहीं आज की क्लास के अंदर। कल फिर मिलेंगे और आज तीन बजे मिलेंगे और शाम को सात बजे मिलेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद, टेक केयर, अपने माता पिता का ख्याल रखिए, उनका चरण स्पर्श कीजिए और ऐसी बस मेहनत करते रहिए। Bye bye, take care.